How to transfer video from mobile to laptop using Bluetooth. आज के वीडियो में इस प्रोसेस को किस तरीके से कंप्लीट करना है वही मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे अगर आपको मोबाइल टू लैपटॉप में कोई भी वीडियो या फिर ऑडियो या तो इमेजेस या तो कोई भी फाइल्स अगर आपको ट्रांसफ़र करनी है तो आप यहाँ पे अपने Bluetooth की हेल्प से भी इस प्रोसेस को कंप्लीट कर सकते हैं। डिपेंड करता है कि यहाँ पे आपका फ़ाइल कितना लार्ज एमबी का है, उतना टाइम यहाँ पे ट्रांसफ़रिंग के लिए भी लेगा। वैसे Bluetooth काफ़ी ओल्ड टेक्नोलॉजी है, आप आज के टाइम में इसका यूज़ बहुत ही कम लोग करते हैं, लेकिन यहाँ पे जो ये वीडियो है स्पेशली मैं बिगिनर्स लोगों के लिए कवर कर रहा हूँ। तो यहाँ पे आज के टाइम में ऐसे कई और भी यूज़र्स हैं जिन्हें अगर मोबाइल टू लैपटॉप में कोई भी फाइल्स को ट्रांसफ़र करना है तो उनके लिए ये जो प्रोसेस है काफ़ी एक तरीके से यूज़फुल होगा। तो यहाँ पे मैं आपको वीडियो को ट्रांसफ़र करके बताऊंगा मोबाइल टू लैपटॉप में और किस तरीके से करना है वो आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको अपने लैपटॉप में जाना है और यहाँ पे आपको Bluetooth का एक ऑप्शन दिखेगा, इस पर आपको डायरेक्टली क्लिक कर देना है और Bluetooth के सेटिंग में चले जाना है। अब यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है, इस प्लस वाला आइकन पे। Then इसके बाद यहाँ पे भी आपको फर्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपको ऑप्शन आएगा ऐड अ डिवाइस का। उसके बाद आपको फिर अपने मोबाइल में जाना है और मोबाइल में आपको Bluetooth के सेटिंग में जाना है और यहाँ से आपको Bluetooth को इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद यहाँ पे आपको चेकआउट करना है कि यहाँ पे आपके लैपटॉप का नाम आपको मोबाइल में दिख रहा है या नहीं। अगर दिख रहा है सो that's it, okay. बस यहाँ पे फिर आपको चेकआउट करने के बाद डायरेक्टली आपको अपने मोबाइल के गैलरी में जाना है। गैलरी में जाने के बाद फिर आपको वो वीडियो फाइंड करना है जिसे आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं Bluetooth की हेल्प से मोबाइल टू लैपटॉप में। तो मेरे केसेस में एग्जांपल के तौर पे ये एक वीडियो है, इस वीडियो को मैं ट्रांसफ़र करना चाहता हूँ मोबाइल टू लैपटॉप में Bluetooth की हेल्प से। तो डायरेक्टली अभी यहाँ पे डाउन साइड में आपको शेयर का एक बटन दिखेगा, उस पे जाना है और आपको Bluetooth का ऑप्शन सिलेक्ट करना है। लेकिन सिलेक्ट करने से पहले आपको अपने लैपटॉप में जाना है और यहाँ पे आपको जो Bluetooth का ऑप्शन है उस पर आपको माउस पे राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे मेक श्योर कि आप इस रिसीव फाइल पे ज़रूर क्लिक करें कि because हम लैपटॉप में रिसीव कर रहे हैं। Then इसके बाद आपको यहाँ पे ये एक अलग विंडो दिख जाएगा। बस उसके बाद आपको यहाँ पे शेयर बटन पे जाना है और यहाँ से Bluetooth का ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना है। फिर उसके बाद यहाँ पे आपको आपके डिवाइस पे सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे फिर जो वीडियो है ये ट्रांसफ़र होना स्टार्ट हो जाएगा मोबाइल टू लैपटॉप में। You can see that.
That's it. तो जैसे ये ट्रांसफरिंग कंप्लीट होगा then इसके बाद आपको अपने लैपटॉप में जाना है और आपको यहाँ पे लोकेशन बताएगा, उस लोकेशन में आपको वीडियो वहाँ पे स्टोर हुआ है। जैसे कि सी ड्राइव में, सी ड्राइव में यूज़र्स ऑप्शन में, उसके बाद आसूस फोल्डर में और उसके बाद डॉक्यूमेंट्स फोल्डर में। तो यहाँ पे ट्रांसफरिंग कंप्लीट होने के बाद मेक श्योर कि आप इस फिनिश वाले बटन पे ज़रूर क्लिक करिए। फिर उसके बाद माई कंप्यूटर में जाना है, सी ड्राइव में जाना है, उसके बाद यूज़र्स ऑप्शंस में, फिर एसूस फोल्डर में और यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स फोल्डर में दिख जाएगा। So here you can see that ये रहा वो वीडियो विथ लाइव प्रूफ। तो इसी तरीके से आप वीडियो को ट्रांसफ़र कर सकते हैं Bluetooth की हेल्प से मोबाइल टू लैपटॉप में। अब यहाँ पे मैं आपको एक फ़ोटो को भी ट्रांसफ़र करके बताता हूँ मोबाइल टू लैपटॉप में। तो एक फिर से आपको गैलरी में जाना है। गैलरी में जाने के बाद आपको फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेना है जिसे आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। तो मेरे केसेस में ये जस्टिन बीबर का दो फ़ोटो हैं, इसे मैं ट्रांसफ़र करूँगा। तो यहाँ पे फिर से Bluetooth के ऑप्शन पे सिलेक्ट करना है, लेकिन उससे पहले फिर से आपको अपने लैपटॉप के सेटिंग में जाना है, फिर से Bluetooth वाले ऑप्शन पे राइट्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे रिसीव फाइल पे क्लिक कर देना है। फिर से ये विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे फिर से आपको अपने मोबाइल में जाना है और यहाँ पे शेयर बटन पे क्लिक करना है, Bluetooth के ऑप्शन पे सिलेक्ट कर लेना है और फिर से उस डिवाइस को सिलेक्ट करना है जिससे आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। तो यहाँ पे फ़ोटो भी ट्रांसफ़र हो जाएगा मोबाइल टू लैपटॉप में Bluetooth की हेल्प से। तो ये भी वहीं पे स्टोर हुआ है जहाँ पे आपका वीडियो स्टोर हुआ था। फिर यहाँ पे डायरेक्टली डाउन साइड में आपको फिनिश वाले बटन पे क्लिक कर देना है। फिर से आपको माई कंप्यूटर में उसी लोकेशन में जाना है। That's it, you can see that ये रहा वो फोटो। इसी तरीके से आप वीडियो को, फोटो को ट्रांसफ़र कर सकते हैं Bluetooth की हेल्प से मोबाइल टू लैपटॉप।